हेलो गाइस, मैं tara kushwaha। आज हम बनाने जा रहे हैं अपने घर पे बहुत ही बढ़िया suji ka cake, जो कि बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से बनाएंगे। खाने में बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा। तो इस केक को बनाने के लिए मुझे किन किन सामग्री की ज़रूरत पड़ी है वो आपको तब पता चलेगा जब आप पूरा वीडियो देखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। एक बड़ा सा बाउल लिया है मैंने, हम इसमें ऐड करेंगे सूजी यानी सेमोलिना। मीडियम दाने की मैंने सूजी लिया हुआ है, वेट में 100 ग्राम है। इसी के बाद इसमें हम मैदा ऐड कर देंगे। तो जितना हमने सूजी लिया था उसका आधा हिस्सा हमें मैदा ऐड करना है। फिर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे, तो आप चीनी कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ पे एक कप रिफाइंड ऑयल मैंने लिया है, इसको ऐड करेंगे। फिर हम इसमें दूध डाल देंगे, थोड़ा सा दूध डालेंगे और मिक्स करेंगे। जैसे जैसे हमें दूध की और आवश्यकता होगी वैसे वैसे हम ऐड करेंगे। अगर हम एक बार में सारा डाल देंगे ना तो फिर ज़्यादा हो सकता है, इसीलिए। उसके बाद हम इसको दो मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक दूसरे से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट बाद जो है ना अब मिक्स होकर के एकदम तैयार हो चुका है। तो क्या करेंगे, हम इसे ढक करके पंद्रह से बीस मिनट सेट होने के लिए रख देंगे ताकि सूजी हमारी फूल जाए। तो पंद्रह मिनट बाद हम कैप उठाएंगे। सूजी जो है काफ़ी फूल गई है, ठीक हो गया है जो है हमारा बैटर थोड़ा सा। तो अब हम इसको मिक्स कर देंगे। आप देख पा रहे होंगे कि कितना ठीक हो चुका है, सूजी कितनी बढ़िया से फूल गई है। और अब हम इसमें बाकी की जो चीज़ें हमें ऐड करनी है वो डाल देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम डालेंगे टूटी फ्रूटी, जो कि ये होममेड टूटी फ्रूटी है। इसका वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो आप मेरे youtube channel पे देख सकते हैं। कलरफुल टूटी फ्रूटी है, हम इसको थोड़ा सा यूज़ करेंगे। बच्चों को बहुत पसंद होती है टूटी फ्रूटी, तो ये केक बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। एक चौथाई चम्मच मैंने नमक ऐड कर दिया है। इसी के साथ इसमें हम वैनिला एसेंस ऐड करेंगे। तो चार से पाँच बूंद जो है ना वैनिला एसेंस का ऐड करेंगे। और उसके बाद फिर हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा दूध, ताकि एक दूसरे से ना सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए। और बैटर हमारा जो है ठीक हो गया है तो वो भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बैटर भी हमारा बढ़िया से तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो है ना इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लिया ताकि एक दूसरे से सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाएं। उसके बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे इनो। इनो डालने से ना हमारा जो है केक बहुत ही बढ़िया से फूल करके रेडी होगा। तो यहाँ पे जो है ना रेगुलर वाला इनो का यूज़ करेंगे। एक पैकेट मैंने लिया हुआ है, आधा पैकेट हम यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आधा चम्मच हो गया है, इसको हम ऐड करेंगे और अब हम मिक्स करेंगे। तो हमें जो है ना पलट करके नहीं मिक्स करना है, एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। अगर हम पलट करके मिक्स करेंगे तो फिर जो गैस बन रही है ना वो निकल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया। कुछ सेकंड मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। अब जो है ना इनो डालने से बैटर में हमारे जो है ना काफ़ी बबल्स आ रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, फटाफट केक बनाने की बाकी की विधि कर लेते हैं, क्योंकि हमें बिल्कुल भी वेट नहीं करना है। अगर हम ज़्यादा इसको रख देंगे साइड में तो फिर ना जो बबल्स बन रहे हैं ना वो बनना बंद हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक लिया हुआ है केक बनाने का एल्यूमिनियम ट्यूब, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर देंगे। यह प्रोसेस जो है ना हमें फटाफट करना है। तो यहाँ पे देखिए एल्यूमिनियम ट्यूब जो है ना हमारी वो अच्छे से ग्रीस हो गई है ऑयल से। तो अब हम इसमें बैटर डाल देते हैं। तो बैटर जो है ना हमें कितना गाढ़ा चाहिए वो आप यहाँ पे अच्छे से ध्यान से देखिएगा। इतना गाढ़ा जो है ना हमारा बैटर होना चाहिए केक के लिए। तो यहाँ पे आधा जो है ना हम एल्यूमिनियम ट्यूब को जो है डालेंगे बैटर को, ताकि जो है ना ऊपर काफ़ी स्पेस खाली रहे। तो जब हमारा केक फूलेगा तो उसके लिए जगह रहेगी। उसके बाद हम इसके ऊपर से डाल देंगे टूटी फूटी। तो यहाँ पे मैंने ना थोड़ा सा टूटी फूटी से अच्छे से डेकोरेट कर दिया। अब चलिए हम केक को पकाने के लिए चलते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, मैंने पहले से ही पानी जो है ना गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे देखिए पानी जो है ना गर्म हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक जो है ना रिंग लेंगे और उसको रख देंगे बीच में। आप चाहो तो कोई कटोरी या फिर स्टैंड जो है ना रख सकते हैं। उसके बाद हम उठा करके बैटर को रख देंगे बीचों बीच में और फिर कवर करके अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो कपड़ा लगा करके हम कैप को रखेंगे ताकि जो है ना पानी जो है हमारे बैटर में ना गिरे। तो इसको हम ढक करके और 15 से 20 मिनट गैस का फ्लेम मीडियम करके पकने के लिए छोड़ देंगे, या फिर आप हल्का सा हाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट बाद कैप उठाएँगे। मैंने गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर दिया था, जिसकी वजह से ना आप देख पा रहे होंगे कि केक हमारा हल्का सा बीच में क्रैश हो गया है। तो आप गैस का फ्लेम जो है ना मीडियम या लो रखिएगा। एक टूथपिक डाल करके हम चेक कर लेंगे कि केक हमारा अंदर से पका हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए बढ़िया से केक हमारा पक करके तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं, थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे दस से पंद्रह मिनट बाद जो है ना फिर हम चाकू से साइड साइड से कट कर देंगे, ताकि जो है ना आसानी हो हमारे केक को बाहर निकलने में। तो चारों तरफ से ना हम अच्छे से करेंगे और उसके बाद फिर हम लेंगे ना एक बड़ा सा प्लेट जिसमें हम इसको पलटी करेंगे। तो ये प्लेट ले लिया है मैंने, इसमें अब हम केक को पलट देंगे। तो पलटने के बाद हम ऊपर से हल्का सा थपथपा देंगे ताकि केक हमारा आराम से निकल जाए। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बहुत ही बढ़िया से जो है ना हमारा केक निकल गया है, बहुत ही टेस्टी दिख रहा है, बहुत बढ़िया बन करके तैयार हो गया है। इसको हम पलट देंगे और फिर अब हम केक को कट करेंगे। तो आप किसी भी डिज़ाइन में कट कर सकते हैं जो आपको पसंद है। मैं इसे नॉर्मली कट कर रही हूँ। इसी तरीके से हम बाकी का जो है ना केक कट करके तैयार कर लेंगे। तो मैं आप जो है ना आपको एक केक पास से दिखाती हूँ कितना बढ़िया हमारा केक बन करके तैयार हुआ है। इस प्रोसेस से आप भी घर पे केक बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो tara kushwaha फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.